कि हम बात करते हैं, is task view, sorry, task view, task view में क्या है कि हम multiple desktops अपने काम कर सकते हैं, आपने कभी देखा होगा कि desktops का meaning क्या है, tables, जिसके हम काम कर सकते हैं, for example, office में, किसी office में, दो tables हैं, एक table पर बैठके हम office के काम करते हैं, और दूसरे table पर बैठके हम खाना खाते हैं, तो दो tables हैं, ताकि हम अपने काम को manage easily कर पाएं, हम दोनु काम को mix नहीं करना चाते हैं, खाना खाना और काम करना, तो desktop multiple add कर पाना, इससे क्या होगा कि हमारा काम organized रहता है, हमारी चीज़ें मिल जाती हैं जल्दी, तो ये task view का फाइदा है, advantage of task view is organized application running on the computer, हमारे applications को जो apps हमारे computer पर run कर रहे हैं, उसको manage करने में, organize करने में help करता है, तो अभी मैं ये point read कर रहे हूँ और अभी मैं करके भी बताऊंगे आपको, we can drag and drop an app from one desktop to another, हम एक desktop से दूसरे desktop पर app drag and drop भी कर सकते हैं, अभी बात, अभी मैं practical करके दिखाती हूँ, अभी ये देखो, task bar में एक ये आपको button नजर आएगा, इसमें लिख है task view, अभी मैं इस पर click करूँगी task view पर, you can see, मैंने already desktop create करके रखा था, तो desktop 1 में एक बंद कर जाते हूँ, ये मेरे desktop है, जिस पर अभी मैंने ये सब कुछ खोला हूँ है, powerpoint खोला हूँ है, one drive खोला है, google खोला है, and this is a recorder, तो ये मेरे desktop है, इस वक्त मैं ये ये काम कर रहूँ, अभी मुझे new desktop add करना है, मैं एक नया table बनाऊंगी, desktop meaning, it means next table, अब next table मेरा बन चुका है, तो पहले table पे मेरे क्या था, powerpoint, google, and recorder, and one drive, पर अब जो नया desktop है, you can see, no app is open,